Hello friends, मैं संगीता Sujlekha Food Corner में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान सी झटपट बन जाने वाली मिठाई की रेसिपी लेके आई हूँ। इसे बनाने के लिए आपको बाहर से कोई भी सामान नहीं लाना पड़ेगा। घर में पड़ी कुछ ही चीज़ों से आप इसे मिनटों में बना के तैयार कर सकते हैं। बारह से पंद्रह दिनों के लिए इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसे बनाने के लिए आपको मावा, मलाई, दूध किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है और ना ही चाशनी बनाने का कोई झंझट। मुंह में घुल जाने वाली नरम मुलायम स्वादिष्ट हलवाई जैसी मिठाई बनकर तैयार होगी। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही सभी बेल आइकन को दबा लें, जिससे जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी सूचना सबसे पहले आपको मिल सके। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने आधा कप चीनी लिया है। चीनी आप अपने स्वाद के हिसाब से थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसे मैंने मिक्सी के छोटे वाले जार में डाल दिया है। दो से तीन हरी इलायची डालेंगे अच्छे से फ्लेवर के लिए। अब इसे हम बारीक पीस लेंगे। और ये देखिए, चीनी को हमने बारीक पीस लिया है। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ मैंने आधा कप देसी घी लिया है। आप घी के जगह रिफाइंड ऑयल या फिर वनस्पति घी भी ले सकते हैं, पर घी में बनी हुई मिठाइयाँ ज़्यादा अच्छी लगती है। अब घी को हम गर्म होने देते हैं, पिघलने देते हैं। घी पिघल चुकी है। अब इसमें हम डाल रहे हैं एक कप गेहूं का आटा, आधा कप बेसन। मैंने यहाँ पे सभी चीज़ों को मेजरमेंट कप से नाप कर लिया है। आप भी घर का कोई कटोरी या कप सेट कर लें, सारा मेजरमेंट उसी से करें। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाते हुए धीमी आंच पे इसे लगातार चलाते हुए भूनना है। शुरुआत में इसमें आपको बहुत सारी गुठलियाँ दिखाई देगी, तो इन गुठलियों को दबाते हुए इसे हमें भूनना है। फ्रेंड्स, ऐसा लगेगा जैसे ये सूखा सूखा सा मिक्सचर हो गया है, इसमें घी की कमी है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है फ्रेंड्स, घी इसमें परफेक्ट है। जैसे जैसे इसे आप भूनते जाएंगे ना, भूनेंगे तो इसका टेक्सचर बिल्कुल चेंज होता जाएगा। तो इसे हमें लगातार चलाते हुए भूनना है फ्रेंड्स। आंच को तेज़ बिल्कुल भी मत कीजिएगा, नहीं तो ये ठीक से भून नहीं पाएगा। तो इसलिए धीमी आंच पे ही हमें इसे लगातार चलाते हुए भूनना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसका टेक्सचर अब चेंज होना शुरू हो गया है। तो इस तरह से घर में पड़ी चीज़ों से आप लाजवाब मिठाई बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इस मिठाई को एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। और ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसने घी को भी रिलीज़ करना अब शुरू कर दिया है। तो इसे हमें इसी तरह से लगातार चलाते हुए भूनना है। जितना अच्छा आप इसे भूनेंगे फ्रेंड्स, आपकी मिठाई उतनी ही अच्छी बनेगी। तो इसे हम लगातार चलाते हुए थोड़ी देर और भूनेंगे। इसे भूनते हुए करीब चौदह से पंद्रह मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स, और ये पहले से काफ़ी हल्का और फ्लफी सा हो गया और इसने घी को भी रिलीज़ कर दिया है। पूरा किचन खुशबू से महक उठा है। फ्रेंड्स, जब इसे आप इस तरह से थोड़ा थपथपाएंगे ना मिक्सचर को, आप देखेंगे इसके ऊपर इस तरह से घी की परत आपको दिखेगी। ये इंडिकेशन है कि हमारा मिक्सचर अच्छे से भून चुका है। अगर इस तरह का टेक्सचर आपका मिक्सचर में नहीं आता है तो आप यहाँ पे एक आध छोटा चम्मच घी और डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, एक आध छोटा चम्मच घी आपका कम ज़्यादा लग सकता है। ये गेहूं के आटे और बेसन के क्वालिटी पे भी डिपेंड करेगा।
और हमने जो चीनी को पीस के रखा था उसे डाल देंगे। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे पिसी हुई चीनी के बदले बूरा या फिर मिश्री को भी पीस के डाल सकते हैं। एक चौथाई कप मिल्क पाउडर डाल दिया है। मिल्क पाउडर डालने से मिठाई में बहुत ही अच्छा मावे वाला टेस्ट आएगा और मिठाई का टेस्ट भी काफ़ी बढ़ जाएगा। फ्रेंड्स, मिल्क पाउडर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसके बिना भी मिठाई को बना सकते हैं, उससे भी आपकी मिठाई बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। फ्रेंड्स, आप चाहें तो यहाँ पे काजू और बादाम को बारीक काट कर या उसका पाउडर बना के भी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ पे कुछ नहीं डाल रही क्योंकि मैं एकदम इसे सिंपल तरीके से बना रही हूँ। तो धीमी आंच पे इसे हमें लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स करना है। एक से दो मिनट में ही देखेंगे फ्रेंड्स, ये मिक्सचर कुछ इस तरह से बंधा बंधा जैसा हो जाएगा, क्योंकि चीनी में अपनी नमी होती है। चीनी जब पिघलेगी तो इसका टेक्सचर कुछ इस तरह से बंधा बंधा और चिकना जैसा हो जाएगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। स्पैचुला से इस तरह से आप करेंगे ना तो एकदम चिकना जैसा हो जाएगा फ्रेंड्स। ये इंडिकेशन है कि मिठाई बनाने के लिए हमारा मिक्सचर तैयार है। मैंने यहाँ पे एक प्लास्टिक का डब्बा ले लिया है, इसे ऑयल से थोड़ा ग्रीस कर लेंगे। आप घर का कोई थाली या ट्रे भी ले सकते हैं मिठाई को सेट करने के लिए। इसमें मैंने एक बटर पेपर लगा दिया है। फ्रेंड्स, बटर पेपर लगाना ज़रूरी नहीं है, मेरे पास था बोल के मैंने इसे लगा दिया है। इसे भी हम थोड़ा ग्रीस कर लेंगे और जो मिक्सचर हमने तैयार किया है उस डब्बे में इसे डाल देंगे और इस तरह से दबाते हुए इसे चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे। फ्रेंड्स, इस मिठाई को बनाने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी और आपने देखा इसे बनाना कितना आसान है। तो इस मिठाई को बनाकर आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर करना ना भूलें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और ये देखिए हमने इसे चिकना कर लिया है, आप देख सकते हैं घी ऊपर पूरा दिख रहा है। अब इसे हम आधा से एक घंटा के लिए फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए। मिठाई हमारी अच्छे से सेट हो चुकी है, तो इसके किनारों को इस तरह से थोड़ा ढीला कर लेंगे और एक प्लेट में पलट लेते हैं और इसकी बटर पेपर को भी हटा देते हैं। अब मैं इसे कट कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, काटने से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि हमारी मिठाई कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई है, एकदम मक्खन की जैसा ही कट रही है। तो फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है इस मिठाई को आप बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आपने देखा इसे बनाना कितना आसान है, घर में पड़ी कुछ ही चीज़ों से ये बनकर तैयार हो जाती है और खाने में तो इतनी टेस्टी होती है कि हर बार आप इसे बनाएंगे। हलवाई जैसा लुक देने के लिए मैं इसे थोड़ा चांदी के वर्क से गार्निश कर दी हूँ। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे अपने मनपसंद किसी भी ड्राई फ्रूट से गार्निश कर सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारी मुंह में घुल जाने वाली हलवाई जैसी नरम मुलायम स्वादिष्ट मिठाई बनकर तैयार है। उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर करना ना भूलें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।